हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम लोग Josephus Problem के बारे में डिस्कस करेंगे और ये लेक्चर मैं स्पेशली हिंदी में बना रहा हूँ ताकि मेरी जो स्टोरी है इस Josephus Problem से रिलेटेड वो सभी लोगों तक पहुँचे। Josephus Problem जो है मिस्टर जोसेफस से रिलेटेड है, जिनका पूरा नाम फ्लेवियस जोसेफस है और मिस्टर जोसेफस ज्यूइश आर्मी के एक सोल्जर थे और इनफैक्ट सोल्जर नहीं बल्कि सेनापति थे। हिस्ट्री में इनके बारे में बहुत कुछ लिखा गया है और ज्यूइश आर्मी का एक बार रोमन आर्मी से युद्ध होता है और ज्यूइश आर्मी हार जाती है और इतने मार्जिनलाइज्ड हो जाते हैं ज्यूइश आर्मी कि इनके बहुत ही कम सैनिक बचते हैं। तो एक सैनिक जो होता है उसका एक टेंडेंसी होता है कि वो अगर बच गया है किसी युद्ध में और हार गया है तो वो सरेंडर नहीं करता है, बल्कि वो अपने आप को सुसाइड करना ज़्यादा पसंद करता है। तो मिस्टर जोसेफस और उनके 100 और सैनिक, सो वन मिस्टर जोसेफस और उनके 100 और सैनिक बच गए इस युद्ध में और उन्होंने ये कहा कि हम रोमन आर्मी के सामने सरेंडर नहीं करेंगे। तो फिर ये अगर इन्होंने सरेंडर नहीं करना था तो ज्यूइश आर्मी के, क्योंकि जोसेफस सेनापति थे तो सारे डिसीजंस यही लेते थे, तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि हम लोग सुसाइड करेंगे वन बाय वन। और चूँकि एक पर्सन जो कि सैनिक है उसका एक सम्मानजनक तरीके से अंतिम संस्कार होना चाहिए, तो इसलिए उन्होंने कहा कि जो हमारे सैनिक हैं वो एक एक करके सुसाइड करेंगे एंड then उसके बाद फिर उनका अंतिम संस्कार होगा, एंड then उसके बाद दूसरा सोल्जर सुसाइड करेगा, उसका अंतिम संस्कार होगा, then तीसरा करेगा, उसका अंतिम संस्कार होगा, and so on so forth. हम एक एक करके इसको करते रहेंगे और सभी लोग एक एक करके सुसाइड कर लेंगे। तो उन्होंने ये कहा कि हम सभी लोग एक सर्कल में खड़े हो जाते हैं और उन्होंने कहा कि ये मैं हूँ और इसके बाद फिर और सैनिक हैं और उनका उन्होंने नंबर दे दिया। उन्होंने अपने आप को एक नंबर माना और बाकी इसी तरह से उन्होंने सभी सैनिकों को खड़ा कर दिया। चूँकि 100 और सैनिक थे तो 2 से अगर काउंटिंग स्टार्ट की जाए तो 101 नंबर सबसे लास्ट आता है। तो उन्होंने कहा कि मैं अपने से काउंटिंग स्टार्ट करता हूँ और मेरे काउंटिंग्स के बाद जो नेक्स्ट काउंटिंग है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इस तरह करते हुए जहाँ पे भी 13th number आएगा वो सैनिक सुसाइड कर लेगा एंड then उसके बाद फिर काउंटिंग नेक्स्ट से स्टार्ट होगी And finally again जो 13 आएगा वो सुसाइड कर लेगा, and so on so forth. ये सर्कल चलता रहेगा कि काउंटिंग होती रहेगी, जो भी 13वां पर्सन आएगा वो सुसाइड करता रहेगा। नाउ इस पूरे सिलसिले में एक एक करके सैनिक सुसाइड करते रहे, सुसाइड करते रहे, उनका अंतिम संस्कार होता रहा, then again suicide करते रहे, और फाइनली लास्ट में केवल मिस्टर जोसेफस बच गए। इसका मतलब एक निष्कर्ष तो ये निकलता है कि जोसेफस बहुत अच्छे मैथमेटिशियन थे, जिस रीजन से उन्होंने इस तरह की अरेंजमेंट काउंटिंग पहले से करके रखी थी कि अगर 13वां पर्सन ही सुसाइड करेगा तो केवल मैं बचूंगा। And finally Mister Josephus has surrendered to your Roman army. So see, the twist is that Mr. Josephus has surrendered to the Roman army. Okay, so the interesting thing is that he has asked everyone else in his army to suicide, but he has surrendered to the Roman army. So this Josephus problem revolves, or Mr. Josephus lived around the end of the first century and towards the beginning of the second century. And if you just type a name Josephus, you will come to know that there are several stories associated with Mr. Josephus, not just a few just a one that I told you, but there are several other stories also associated with Mr. Josephus. Now ये अगर आप इसको ध्यान से देखें, इसको अगर हम लिंक करें अपने डाटा स्ट्रक्चर्स के कॉन्सेप्ट से, तो हम मान सकते हैं कि हमारे पास एक सर्कुलर Linked List है। ठीक है, हम मान सकते हैं कि हमारे पास एक सर्कुलर Linked List है और उस सर्कुलर Linked List में सभी लोगों को एक नंबर दे दिया गया है, 1 2 3 4 5 6 7 8। एंड इसी तरह से अगर मान लीजिए कि n सैनिक हमारे पास हैं तो हमने n linked list के नोड्स मान लिए। काउंटिंग स्टार्ट करते हैं और जो भी 13th node आएगा उसको डिलीट कर देंगे, then again counting start करेंगे and then again 13th node को डिलीट कर देंगे and so on so forth. ठीक है, तो हम इसको रिलेट कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को, Josephus Problem को सर्कुलर Linked List से। नाउ हम लोग वापस आएंगे सर्कुलर Linked List पे, लेकिन उससे पहले एक मैथमेटिक्स और या एक रिकरेंस रिलेशन लिखने की कोशिश करते हैं इसके लिए। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास n persons हैं और हर rth person जो है वो सुसाइड कर लेगा। सो हमारे पास एक फंक्शन बना JNR, जिसको हम डिफाइन कर सकते हैं इसी के ऑन टर्म्स में। अगर एक सैनिक सुसाइड कर लेगा तो we will remain with n-1 soldiers, और यहाँ पे भी rth soldier को ही सुसाइड करना है। So J n r is equals to this plus r and then modulus n। हमने इसी के टर्म में इसको डिफाइन कर दिया, ठीक है। इसमें से आर हमने इसलिए निकाला, आप समझ सकते हैं कि इसमें आर अगर करेंगे तो फर्स्ट काउंटिंग जो होगी वो आर पे स्टॉप होगी और rth person को सुसाइड करना है, ठीक है। नाउ अगर हम मान लें कि हमारे पास एक छोटा सा एग्जाम्पल से इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं इस रिकरेंस को। जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास 5 सैनिक हैं और हर दूसरे सैनिक को सुसाइड करना है, तो n की वैल्यू हमारे पास 5 हो गई और r की वैल्यू 2 हो गई, क्योंकि हर सेकेंड पर्सन को सुसाइड करना है। सो सबसे पहले हमें ये फाइंड करना है J5R। Okay, J5R हमें फाइंड करना है और J5R की जो वैल्यू होगी इसी फार्मूला के हिसाब से अगर हम सोचें, J52 in fact हमें फाइंड करना है। सो इसकी वैल्यू होगी J42 plus 2 and then modulus 5, ठीक है। Now J42 अगर हम फाइंड करेंगे तो J42 के केस में जो n है वो 4 है। सो इसको हम इसी के टर्म्स में कैसे डिफाइन करेंगे, J32 plus 2 and then modulus 4, क्योंकि n की वैल्यू 4 है। Then हम फाइंड करते हैं J32, this will be equals to J22 plus 2 and modulus 3। And next we are going to find J22 which is equals to J n minus 1 करेंगे तो 1 आ जाएगा, 1 2 plus 2 and modulus 2। इस केस में हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि जो J12 है इसकी वैल्यू 0 है, या J1R की वैल्यू 0 मान सकते हैं। अगर एक ही सैनिक बचेगा तो ऑब्वियसली बात है कि वही सुसाइड कर लेगा, तो J12 की वैल्यू हम 0 मान लेते हैं। तो अब इसमें रिवर्स सब्सटीट्यूट करते हैं, हम फाइंड करते हैं J22 की value given the value of J12। So this is equals to J12 की वैल्यू 0 हो गई, 0 प्लस 2 मॉडुलस 2 करेंगे तो वैल्यू 0 आ जाएगी J22 की। एंड then J32 क्या आएगा, J22 हमारे पास वैल्यू आएगा, J22 की वैल्यू J32 हम फाइंड कर रहे हैं, J22 की वैल्यू ऑलरेडी हमने 0 कंप्यूट करके रखी है, तो 0 प्लस 2 मॉडुलस 3, इसका मतलब ये 2 आ गया। एंड then J42 की वैल्यू कैसे आएगी, J32 जिसकी वैल्यू हमने 2 कंप्यूट की है, so 2 plus 2 mod 4, this value will become 0। And now J52 finally जो हमें फाइंड करना था उसकी वैल्यू J42 जिसकी वैल्यू 0 है plus 2 and then modulus 5 which is equals to 2। So हमने ये फाइंड किया कि J52 की वैल्यू 2 है। ओके, now अगर हम इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो मान लीजिए कि हमारे पास एक अरेंजमेंट है जिसमें 0, 1, 2, 3 और 4, 5 सैनिक हैं। ठीक है, हमने काउंटिंग स्टार्ट किया यहाँ से 1 2, इसने सुसाइड कर लिया, एंड then counting यहाँ से स्टार्ट होगी this this, इसने सुसाइड कर लिया, then counting यहाँ से स्टार्ट होगी this this, इसने सुसाइड कर लिया, एंड then counting यहाँ से स्टार्ट होगी this this, इसने सुसाइड कर लिया, और फाइनली बच कौन गया, 2 बच गया। आप देखिए कि आपने अपने एग्जाम्पल में भी 2 ही निकाला था जो पर्सन बच गया। तो एक रिकरेंस रिलेशन से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं इस Josephus Problem को। इसके अलावा आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, मेरे सजेशन के हिसाब से आप ले लीजिए कि आपको फाइंड करना है कि J73, इसका मतलब है कि 7 पर्सनस हैं एक सर्कल में जो खड़े हुए और हर थर्ड पर्सन को सुसाइड करना है। सिमिलरली आप फाइंड कर सकते हैं let's say J94, जिसमें कि 9 पर्सन सर्कल में खड़े हुए हैं और हर फोर्थ पर्सन को सुसाइड करना है। Okay, now let us see the solution of this problem using the linked list, the circular linked list जिसको हमने अभी अभी रिलेट किया इससे। Now suppose we have the circular linked list like this. So there are several nodes in the circular linked list. Okay, we're considering that the C start is here at the last node, and now I have to find the solution of this problem using the linked list. So what we thought कि काउंटिंग हमारी स्टार्ट होगी इस नोड से जहाँ पे मिस्टर जोसेफस है। आप मान लीजिए कि लास्ट नोड पे जोसेफस है, यहाँ से हमारी काउंटिंग स्टार्ट होनी है। सो इसको हमने P मान लिया, P node मान लिया और काउंटिंग 1 ले लिया। अगर हम यहाँ पे हैं तो हमने काउंटिंग 1 ले लिया। नेक्स्ट काउंटिंग हमारी यहाँ से स्टार्ट होगी 2, 3, 4 and so on so forth. और हमें उस पर्सन को या उस नोड को डिलीट करना है जिसकी काउंटिंग 13 आती है। तो हमारा टास्क ये है कि हमें 13th note तक पहुंचना है। सो अब हम लूप चलाते हैं और कहते हैं कि while counting is not equal to 13 do. Okay, so हमें करना क्या है, काउंटिंग को अपडेट करना है, c equals to c plus 1। अगर काउंटिंग 13 नहीं है तो c equals to c plus 1 कर दीजिए और नेक्स्ट नोड पे चले जाइए, p equals to p dot next. जहाँ पे भी 13 मिल जाए वहाँ पे रुक जाइए और उस 13 नोड को डिलीट कर दीजिए। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि 13 काउंटिंग इस नोड की आ जाती है। अगर 13 काउंटिंग इस नोड की आती है तो इस नोड को हमें डिलीट करना है। इस नोड को अगर हमें डिलीट करना है तो इसका मतलब है कि इसके प्रीवियस नोड का एड्रेस मेरे पास होना चाहिए। ये नोड कौन सा है, ये पी नोड है, और इसके प्रीवियस नोड का एड्रेस मेरे पास होना चाहिए। तो let's say ये क्यू है। तो हम शुरू से ही इसके साथ चलते हैं। So Q equals to null एक मान लेते हैं इनिशियली। अगर P यहाँ पे है तो Q नल है, और जैसे जैसे P आगे बढ़ेगा Q भी आगे बढ़ेगा। तो जहाँ पे प्रीवियसली P था वहाँ पे Q आ जाएगा, और P आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, so Q equals to P and P equals to next P। इस तरह से Q हमेशा P का प्रीवियस नोड बना हुआ है। तो जब ये लूप फिनिश होगा तो हमारे पास C की काउंटिंग 13 है और P उस नोड पे है जिस नोड को हमें डिलीट करना है। तो अगर हमें इस नोड को डिलीट करना है तो हमें आगे भी तो ट्रेवर्स करना है, केवल इसी नोड को तो डिलीट नहीं करना, बहुत सारे नोडों को डिलीट करना है। सो हमने क्या कहा कि P को हमने आगे बढ़ा दिया, then इस नोड को हमने डिलीट कर दिया, ताकि नेक्स्ट काउंटिंग जो हमारी स्टार्ट हो वो इस P से स्टार्ट हो, नेक्स्ट नोड से स्टार्ट हो। आपने सबसे पहले P equals to P dot next कर दिया, जिससे कि P आगे वाले नोड पे चला जाए, एंड then आपको डिलीट करना है तो डिलीट आफ्टर क्यू ऑपरेशन आपने परफॉर्म कर दिया। इस डिलीट आफ्टर क्यू ऑपरेशन को परफॉर्म करने के बाद चूंकि आपका टारगेट नोड डिलीट हो गया है, आगे अगेन काउंटिंग स्टार्ट होगी और आगे काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट होगी, 1 से स्टार्ट होगी, इसलिए आपने C को री इनिशियलाइज कर दिया 1 पे। टास्क आपका क्या है कि आप इस तरह से डिलीट करना चाहते हैं कि बाद में केवल एक ही नोड आपके पास बच जाए। तो अगर आपके लिंक लिस्ट में एक ही नोड है तो उसका आइडेंटिफिकेशन क्या होगा, ये सर्कुलर लिंक लिस्ट है इसलिए इसका आइडेंटिफिकेशन ये होगा कि इसका नेक्स्ट फील्ड इसी को पॉइंट कर रहा होगा। ठीक है, तो हमें अपना ये ऑपरेशन रिपीटेडली करते रहना है और तब तक करते रहना है जब तक कि आप उस नोड तक ना पहुंच जाएं जिसका नेक्स्ट फील्ड उसी का एड्रेस होता है। So while next of P is not equal to P, आप ये काम करते रहेंगे। ठीक है, जैसे ही आपको पता चलेगा कि नेक्स्ट ऑफ P P के इक्वल हो गया, आप रुक जाएंगे और आपको ये रिटर्न करना है कि ये आपका टारगेट नोड था, ये मिस्टर जोसेफस हैं और ये आपको रिटर्न करना है। So what you will return, you will either return the P और p.info, whatever you like, you can return this. So this is the Josephus problem, and in this Josephus problem the only thing given to you is C start. This is an algorithm, so let me write a keyword algorithm here, a begin and an end here. Now one thing more, ऐसा हो सकता है कि आप ये नहीं चाहते कि आप 13th node को डिलीट करें, आप चाहते हैं कि हर एक kth node को डिलीट कर दें या हर rth node को डिलीट कर दें। तो उस केस में आप यहाँ पे पैरामीटर k लगा सकते हैं, r लगा सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। और अब आप यहाँ पे 13 न लिख के k लिखेंगे क्योंकि आपको हर kth node को डिलीट करना है। तो हमने इसको जनरलाइज कर दिया। ठीक है, हमने केवल 13 के लिए इसको नहीं रुका बल्कि जनरलाइज कर दिया कि while c is not equal to k, you will keep deleting the node until you remain with only single node. So this is the Josephus problem. Thank you.